सभी दोस्तों को नमस्कार स्वागत है आपका अपने चैनल पर आज हम बात करेंगे यूडाइस का यूडाइस प्लस को कैसे लॉग इन करें मोबाइल पर और लैपटॉप पर और कैसे स्टुडेंट डेटा को फिल किया जाए पासवर्ड कैसे रिजनरेट किया जाए इन सभी समस्याओं का आज हम इस वीडियो में समाधान करेंगे तो अंत तक इस वीडियो को देखिए ध्यान से देखिए और पूरे प्रोसेस को इसी तरह फॉलो करेंगे तो आप अपने बच्चों का सभी डेटा को बड़ी सावधानी पुर्वक फिल कर सकेंगे बिना किसी समस्या सब्सक्राइब हो सब्सक्राइब नेकरेंगे तो दोट्वर्श जफास जशेखिए स्टाठ करते है तो दोस्तों सबसे पहले हम गूगल को उपन करेंगे अपने लाट टॉप में अब गूगल पर हमें लिखना है यूüst दैस तबसण की सकते यू दाईस प्लसुर्य सुन हो उपन कर सकते हैं यूडाइस प्लस को हमने उपन कर लिया है तो यह जो पहला लिंक है यूडाइस प्लस.government.in इसको हम उपन कर लेंगे अब ये जैसे ही उपन होगा तो स्क्रीन इस तरह आपको नजर आएगा इस पर हम राइट साइड टॉप में देखेंगे लॉगिन का उप्शन है इस लॉगिन पर क्लिक करेंगे तो इसके पहले हमने टीचर मॉड्यूल यह और प्रोफाइल फैसलिटीज को फिल किया था अब हम लॉगिन पर जब जाएंगे तो नीचे आएगा स्टुडेंट मॉड्यूल इसमें यहां पर स्टेट हम अपना सेलेक्ट करेंगे जैसे कि मालेज़े मेरा स्टेट उत्तरप्रदेश है तो मैंने उत्तरप्रदेश सेलेक्ट कर लिया देन यहां से गो कर लेंगे अब यह स्क्रीन खुली हुई है जिसमें लिखा हुआ है लॉगिन फॉर स्टेट डेटावेस मेरेज़मेंट सिस्टम स्टेट मॉड्यूल उत्तरप्रदेश तो इस बॉक्स के अंदर कहीं भी हम क्लिक कर लेंगे जैसे ही हम इस पर क्लिक करेंगे हमारे सामने कि यह नया पेज ओपन हो जाएगा लॉगिन का इसको हमें करना क्या है यूजर आईडी तो यूजर आईडी कुछ नहीं है यूजर आईडी इस जस्ट यूडाइस कोड आपके विद्ध्याले का जो यूडाइस कोड है उसे हम यहां फिल करेंगे उसके बाद जो पासवर्ड आपने जनरेट किया होगा उसको यहां करेंगे फिर यह कैपचर डाल के लॉगिंग अगर आपको पासवर्ड नहीं पता है या नहीं ध्यान है तो हम फॉरगट पिपर जाने के बाद यहां पे यूजर आईडी में वही जो म दालेंगे तो जैसे ही डालेंगे तो उसका पासवर्ड आपके मुवाइल पे थ्रू SMS आ जायेगा फिर हम वही पासवर्ड को यूज करते हुए इसको लॉग इन कर लेंगे यूडाइस कोड और पासवर्ड डालके मान लिजे मेरे विद्ध्याले का यूडाइस कोड और यूडाइस कोड जीरो के साथ ही डालना है विताउट जीरो आप डालेंगे तो लॉग इन नहीं कर पाएंगे प्रॉब्लम फेस करेंगे जैसे ही आप यूडाइस कोड और वो जो पासवर्ड एसमेस के थूँ आपने प्राप्त किया है उसको डालके कैप्चा कोड डालके लॉगिंग करेंगे तो ऐसे एक पॉपक खुलेगा जिसमें आपके बिद्ध्याले एक से पांस तक है या एक से आठ तक है वो यहां सो कर देंगे दिन आपका स्क्रिन ऐसे सो करेगा कि आपके विद्ध्याले के एक दो तीन चार कच्छा पांस तक कितने बच्चों का नाम इसमें दर्ज है और कितने बच्चों का नहीं है तो इसको हम याद तो अगर समी बच्चों का नाम सो कर रहा है तो आप विव और मैनेज म जाकց उनको जो भी संसोधन उसमें करना है उसको कर लेंगे जन्wn बिफाइल ओपन करेंगे यहाँ पे देखिए बच्चे की डीटेल ओपन हो जाएगी इसमें अगरने आपको किसी भी प्रकार का संसोधन करना है जंडर करना सम disadvantages के जो भी आप देखें रहे हैं मेरे विद्यालिक आजस्ट एक बच्चाHeak में और एक बच्ची कच्चा एक में प्रदर्स uważ लेगा तो मुझे और बच्चों को ऐड करना ही पड़ेगा तो एड करने के लिए जब हम क्लिक करेंगे तो इसमें ये बच्चे के एक form हम खुलेगा पूरा जिसमें सभी बच्चों का नाम, जेंडर, मदर्स नेम, फादर्स नेम, गार्जियन नेम, डेटा अब बर्थ, यह सारी चीजें हम इसमें एड करेंगे, हाँ, एक चीज और परिसान मत होईएगा, यह स्टुडेंट कोड, आईडी, मांगा हुआ है, एस कहां से हम प्राप्त करेंगे, तो मैं इसको भी बतायता हूं कि यह कहां से मिलेगा, हम आ जाएंगे अपने पेंडना पोर्टल पर, पेंडना पोर्टल पर हम अपने टीचर को जैसे लॉग इन करते थे, डीवी टी के लिए, वैसे ही लॉग इन कर लेंगे, उसके बाद सभ आपने देख रहें, डाउनलोड हो गई है, इसको ओपन कर लेंगे आप, इसको जब आप ओपन कर लेंगे, यह, इसमें आपको यहां मिलेगा, स्टुडेंट यूनीक नंबर, यही है, वो स्टुडेंट आईडी, जो वहां प्रदर्सीत हो रही है, इसको हम वहां फिल कर ल यह आप्शन अगर अवेलबल करा देती है तो इससे बहुत हीजी हो जाएगा जो हमने एक्सल फाइल यह प्रेंड़ना पॉर्टल से डाउनलोड करी है जस्त यहीं पर आके हम उसको अपलोड कर लेंगे यहां से यहां से अपलोड करते ही वो सारा डिटेल आटोमैटिक इसमें अपलोड हो जाएगा हमें वन बाई वन करके फिल नहीं करना पड़ेगा अब एक्सल सीट आप यह डाउनलोड कर लेंगे तो इसमें आपको सभी बच्चों का सब कुछ मिल जायागा इसी के बिहाब पे आप इसको बड़े आसानी से फिल कर लेंगे सिंपल बहुत इजी है इसको किया जा सकता है और अब मैं आपको दिखाता हूँ कि मोबाईल स्क्रिंग कैसे सो करता है और उस पे हम कैसे इस प्रोसेस को फॉलो करेंगे देखे दोस्तों अब मोबाईल पे जब हम इसको गूगल पे वैसे ही जाके यूडाइस लिखेंगे मैं सो करता हूँ आपको कैसे गूगल पे आ गए गूगल पे आके हमने यूडाइस लिखा यूडाइस प्लस को ओपन किया यूडाइस प्लस पहला ए लिंक आते ही इसको लेना है यह देखिए यहां login सो कर रहा है इस login पर जो हम आएंगे तो as this state module और यह state state में आके हमने अपना state select करना है फिर go ऐसे ही इसमें भी open हो गया है अब इस पर हम पूरे box के अंदर कहीं भी click कर जाएंगे login पर यहां पर भी हमने वैसे ही अपना Udice code password और capture डाल के login कर लेना है login हो गया login होते ही यह वैसे ही आ गया कि आपका विद्याल है किस category का है वो सो कर रहा है इसको close कर देंगे अब यहां से नीचे आने के बाद देखिए वो सो कर रहा है class और वो view management जो मैंने बताया था संसोधन करने के लिए और add student से detail add करने के लिए देखिए अब add student पे हम गये तो ऐसे detail पूरा open हो गया कच्छा एक का अब उसका नाम gender date of birth ऐसे ही सब हम इसमें fill करते जाएंगे fill करने के बाद लास्ट में उसको save कर देंगे ऐसे ही सारे बच्चों का data one by one आप fill करते जाएंगे और वो save होता जाएगा इस प्रकार आपका you dice student detail fill हो जाएगा धन्यबाद इस तरह आप अपने सभी details को बच्चों के fill कर लेंगे अंत में इस वीडियो के माध्यम से जरासा भी सहयोग हुआ हो you dice plus पे बच्चों की detail fill करने में तो इस वीडियो को like कीजिएगा share कीजिएगा और subscribe कीजिएगा namaskar